हाँ जी भाइयों, तो एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल FANTASY CAPTAIN में। तो भाइयों psl स्टार्ट होने वाला है 17 फरवरी 8:30 बजे रात में ये मैच होगा। पहला मैच लाहौर कलंदर और इस्लामाबाद यूनाइटेड के बीच में खेलना है, ठीक है। अब ये सीरीज़ स्टार्ट हो गई है। बीबीएल सीरीज़ में जैसे कमाया था one sided 90 to 100% clean sweep पे क्लीन स्वीप मैचेस जाते थे। 50 मैचेस हुए थे, 50 मैच में मैंने तुम्हें 40 से 45 मैच कमा के दिया था। 90 टू 100% तक तुम्हें कमाई मैंने दी थी बीबीएल में, ठीक है। अब स्टार्ट हो गया है psl पाकिस्तान सुपर लीग, ठीक। इसमें भी है कमाने की पारी, तगड़ी कमाई होने वाली है। पहला मैच लाहौर कलंदर और इस्लामाबाद यूनाइटेड के बीच में होने वाला है। देखेंगे किस तरह से प्लेयर के रिकॉर्ड होने वाले हैं, कौन सा प्लेयर इस पिच पे चलने वाला है, कौन सा प्लेयर होगा फ्लॉप, कौन से प्लेयर जो हैं यहाँ पे लेंगे विकेट, ठीक है, कौन से जाएंगे wicketless, captain, vice captain, small league, grand league, venue stats, head to head record, सब कुछ बात करेंगे। वीडियो को स्किप मत करना, सारी चीज़ें मैं कवर करने वाला हूँ। वीडियो स्किप करोगे कुछ ना कुछ तुम मिस कर दोगे, ठीक है। आ जाओ शुरू करते हैं वीडियो को। तो पहला मैच खेला जाने वाला है तुम्हारा गद्दाफी स्टेडियम में, ठीक है। लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में होने वाला है मैच, ठीक। ये खेला जाएगा गद्दाफी स्टेडियम में। कैसी होने वाली है यहाँ की पिच, सबसे पहले एक नज़र उस पर डालो। देखो यहाँ की जो पिच है ओवरऑल, अगर मैं तुम्हें बताऊँ, ओवरऑल ये एक बैटर्स की पिच है। बैटर्स यहाँ अच्छा करते हैं, स्पेशली जो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम होती है ना, बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम, उसको देखा गया है अच्छा करते हुए और ज़्यादा विनिंग करते हुए बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम को देखा गया है। तो मोस्ट प्रोबेबली चांस है जो भी टीम टॉस जीतेगी वो बैटिंग फर्स्ट करने को ही जाएगी। मोस्ट प्रोबेबली चांस है, 90% चांस है कि जो भी टीम टॉस जीतेगी वो जाएगी बैटिंग फर्स्ट करने के लिए, ठीक है। ओवरऑल एवरेज इसको इधर एक सत्तर एक अस्सी का बनता है, मतलब हाई, मतलब ज़्यादा हाई स्कोर यहाँ पे बनने वाला है मैच। एक अस्सी के ऊपर 200 के आसपास भी तुम्हें देखने को मिल सकता है, क्योंकि बाउंड्रीज शॉर्ट होती हैं और बॉलर, बॉलर यहाँ पे पेसर्स अच्छा करते हुए दिखते हैं, स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा यहाँ पे मदद नहीं है। हाँ, पेसर्स को यहाँ पे विकेट मिलते हैं, जैसे हारिस रऊफ हो गए, शाहीन अफरीदी हो गए, ये बॉलर्स, ये ऐसे बॉलर्स को ना यहाँ पे विकेट मिलता है, ठीक है। ग्राउंड स्टेट्स की अगर मैं बात करूँ, टोटल मैचेस यहाँ पे हुए हैं 41, ठीक है, जिसमें 27 बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है। मैंने अभी आपको बताया कि बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम के लिए एक एडवांटेज है, तो टॉस पे डिपेंड करेगा मैच, ठीक। 14 टाइम्स जीता है चेस करते हुए टीम ने, एक सत्तर प्लस का यहाँ पे एवरेज स्कोर है। तो ओवरऑल एक एक सत्तर से एक अस्सी का पैकेज, मतलब एक ताबड़तोड़ बैटिंग होगी यहाँ पे, ठीक है। और विकेट तुम समझ के चलो 5 से 6 विकेट, 7 विकेट गिरने वाले हैं। हेड टू हेड रिकॉर्ड की अगर मैं बात करूँ, 17 मैचेस इन दोनों टीमों के बीच में हुए हैं, जिसमें 8 मैच जीता है लाहौर कलंदर ने और 9 मैच जीता है इस्लामाबाद यूनाइटेड्स ने, ठीक। तो ओवरऑल एक दूसरे टक्कर की टीम है, कोई ऐसा नहीं है कि वन साइडेड ये मैच जीतेगा, नहीं, बराबर की टीम है, मैचेस बहुत तगड़े होने वाले हैं। बात करेंगे बॉलर्स की, यहाँ पे क्या कंडीशन है, तो मैंने आपको बताया था कि पेसर्स यहाँ पे अच्छा करते हैं, ठीक है, और एक सौ उनतालीस विकेट मिले हैं स्पिनर्स को, 360 विकेट मिले हैं पेसर्स को। अब देखते हैं लाहौर कलंदर की टीम क्या होने वाली। तो मोस्ट प्रोबेबली देखो इनकी टीम Fakhar Zaman, Mirza Tahir Baig, Daniel Lawrence, Kamran Ghulam में से कोई एक खेलेगा, Abdullah Shafique, Bhanuka Rajapaksa, Sikandar Raza, David David Wiese, Shaheen Shah Afridi, Haris Rauf, Zaman Khan, Saeed Firdon. अब इसमें क्या चेंजेस होगा, जो फाइनल टीम होगी वो आपको मैं जो भी होगा ना प्लेइंग इलेवन की मैं आपको Telegram पे बता दूंगा। इसमें दो से चार चेंजेस होंगे ही होंगे, ठीक है, क्योंकि अभी जो पिछला मैच हुआ था उससे बिल्कुल अलग टीम ये लोग उतारने वाले हैं, ठीक है। अलग मतलब दो से चार चेंजेस, तीन चार चेंजेस आपको देखने को मिलेगा पिछले वाली टीम से, मतलब जो इससे पहले वाली सीरीज़ हुई थी psl की, ठीक। अब ज़रा देखते हैं इनके टीम के प्लेयरों के स्टैट्स चेक करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। फ़खर ज़मान तैंतीस रन, नौ रन, उन्नीस, पचास, पंद्रह। रिसेंट पाँच इनिंग्स इनकी बात करें तो कुछ इस तरह से इनका स्कोर है। फ़खर ज़मान बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं किया रिसेंट के मैचों में। वहीं अगर बात करें मिर्ज़ा ताहिर बेग की, मिर्ज़ा ताहिर बेग एक कंसिस्टेंट प्लेयर है, अगर खेलेगा तो कंसीडर इसको कर सकते हैं और ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। रिसेंट मैच अगर इसको तुम देखोगे अड़तीस, छः, सत्ताईस, चालीस, छाछठ। डैनियल लॉरेंस अगर आपको इस मैच में खेलते हुए दिखेगा तो अपनी टीम में ज़रूर रख लेना, क्योंकि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेगा और अच्छा प्लेयर है। बीबीएल में इसका अच्छी परफॉर्मेंस दी थी इसने, ठीक है। रिसेंट तुम देखोगे सात रन एक विकेट, पंद्रह रन जीरो विकेट, उन्नीस रन एक विकेट, तो कहीं ना कहीं बैटिंग या बॉलिंग कहीं ना कहीं से तुम्हें पॉइंट से दे ही देगा। वहीं अब्दुल्ला शफीक की मैं बात करूँ, रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है, बासठ रन की पारी आई थी और एक बयालीस रन की, उसके अलावा ये फ्लॉप चल रहे हैं, ठीक। राजा पक्षा की बात करें, ये भी ऑन एन एवरेज एक परफॉर्मेंस दे रहे हैं। सिकंदर रजा चालीस जीरो, साठ रन एक विकेट, दस रन एक विकेट, ग्यारह रन एक विकेट, तो कहीं ना कहीं सिकंदर रजा एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और सीवीसी की बहुत अच्छी चॉइस होगा। डी डेविड विजे पे मैं बिल्कुल चांस नहीं लूँगा, चाहे वो स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग में, अगर तुम चाहो तो ट्राई कर लेना, बहुत रिस्की टीम बनाओगे तो उसमें किसी एक आदमी इसको रख लेना। शाहीन शाह अफरीदी की अगर मैं बात करूँ, शाहीन अफरीदी जो कि ये कैप्टन रहने वाला है इस टीम का, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट। शाहीन शाह अफरीदी बिल्कुल फॉर्म में है और इसको टीम में रखना बहुत ज़रूरी है, ड्रॉप मत करना। हारिस रऊफ की बात की जाए, लास्ट मैच में जीरो विकेट थे, उससे पहले दो, उससे पहले तीन, उससे पहले दो, उससे पहले तीन, ये बीबीएल खेल कर ही आ रहा है हारिस रऊफ, ठीक। और हारिस रऊफ का एक न्यूज़ ये आ रहा है कि इसका पीसीबी वालों ने इनका कॉन्ट्रैक्ट जो है ख़त्म कर दिया है इंटरनेशनल मैचों से। इंटरनेशनल मैचों से हारिस रऊफ का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो ख़त्म हो गया है, तो बैन हो चुके हैं ये अभी इंटरनेशनल मैचों से। तो इसका क्या असर डोमेस्टिक मैचों पे पड़ेगा ये देखने को मिलता है, मिलेगा इस मैच में। अगर ये खेलते हैं तो समझ जाओ कि डोमेस्टिक मैचों में बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ा है, बट अगर ये नहीं खेला तो समझ जाओ कि जो इंटरनेशनल मैच में ये बैन हुआ है ना, उसका असर डोमेस्टिक वाले मतलब psl पे भी हारिस रऊफ के मैच पे फ़र्क पड़ गया है, इसलिए वो नहीं खेल रहा है। तो हो सकता है कि आप दो मैच ना खेलें, ठीक है, तो वो देखने को मिलेगा जब लाइनअप आ जाएगी। तो वहीं बात करें ज़मन खान की, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो ज़मन खान को टीम में रखना ज़रूरी है, ठीक है। रिसेंट अगर विकेट तुम देखोगे, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, कहीं ना कहीं ये विकेट निकाल के आपको देगा, प्लेयर बहुत अच्छा है और बीबीएल में भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस इसने दी थी। अब इनके इस टीम के हेड टू हेड वेन्यू के रिकॉर्ड देख लेते हैं। इस पिच पे मतलब गद्दाफी स्टेडियम पे इनके प्लेयर कैसी परफॉर्मेंस देते हैं। तो फ़खर ज़मान का अगर तुम देखोगे तेईस इनिंग्स में छः सौ चौंतीस रन है, तो फ़खर ज़मान गद्दाफ़ी स्टेडियम में परफॉर्मेंस देता है। वहीं ताहिर बेग की मैं बात करूँ, सात मैचों में एक सौ छत्तीस रन, डैनी लॉरेंस ने खेला नहीं है। अब्दुल शफीक की बात करें, चौदह मैचों में तीन सौ बासठ रन, तो अब्दुल शफीक के रिसेंट फॉर्म थोड़े से ख़राब है, बट अगर अब्दुल शफीक की तुम बात करो इस वेन्यू पे, तो इस वेन्यू पे अब्दुल शफीक का रिकॉर्ड अच्छा है, चौदह मैचों में तीन सौ बासठ रन है। रा, राजा पक्षा को कंसीडर नहीं करेंगे इस वेन्यू के हिसाब से। वो सिकंदर रज़ा की मैं बात करूँ, छः इनिंग में एक सौ तैंतीस रन प्लस तीन विकेट भी हैं, तो सिकंदर रज़ा ओवरऑल इंपॉर्टेंट तो है ही। वहीं डेविड विजे की मैं बात करूँ तो इस वेन्यू पे रिकॉर्ड इसके थोड़े से अच्छे हैं, इक्कीस इनिंग्स में सोलह विकेट और दो सौ चौदह रन भी हैं। डेविड विजे की बात यह है कि इसको प्रॉपर बॉलिंग नहीं मिलती है, एक से दो ओवर, तीन ओवर, दो ओवर ज़्यादा से ज़्यादा दो ओवर कराता है और बैटिंग में बहुत नीचे खेलने आता है, तो बहुत ज़्यादा कंसीडर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, जीएल वगैरह मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, डेविड विजे को ट्राई कर सकते हो। शाहीन अफरीदी की मैं बात करूँ, बाईस मैचों में एक पैंतीस विकेट्स हैं यहाँ पे और प्लस एक सौ बाईस रन भी इसने किए हुए हैं। हारिस रऊफ की बात की जाए, बीस इनिंग्स में है तेईस विकेट, जमन खान के सोलह मैचों में बाईस विकेट इस वेन्यू पे, मतलब गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में जमन खान के सोलह इनिंग्स में बाईस विकेट हैं। अब ज़रा बात करें हेड टू हेड रिकॉर्ड कैसा है, मतलब इस्लामाबाद के अगेंस्ट कैसे परफॉर्मेंस देते हैं लाहौर कलंदर के प्लेयर्स। तो फ़खर ज़मान ने देखो एक सौ पंद्रह रन की बारी खेली हुई है इस्लामाबाद यूनाइटेड के अगेंस्ट, उससे पहले इसके छत्तीस रन, उससे पहले एक, उससे पहले इक्यावन रन। तो फ़खर ज़मान इंपॉर्टेंट है और इस्लामाबाद यूनाइटेड के अगेंस्ट परफॉर्मेंस ये देता है। वहीं ताहिर बेग के भी तेईस रन है, डैनियल लॉरेंस ने खेला नहीं है। अब्दुल्ला शफीक की बात की जाए, एक रन पैंतालीस, बावन, चौवालीस, तो कहीं ना कहीं अब्दुल्ला शफीक भी इंपॉर्टेंट हो जाता है इस्लामाबाद यूनाइटेड के अगेंस्ट, इसने भी परफॉर्मेंस दी हुई है। राजा पक्षा ने भी इकतालीस रन किया हुआ है आ, इस्लामाबाद के खिलाफ। सिकंदर रज़ा की बात करें, एक विकेट, एक रन, जीरो विकेट, तेईस रन, दो विकेट। डेविड विज एक विकेट, अट्ठारह रन, तीन विकेट, अट्ठाईस रन, एक विकेट, सत्रह रन, एक विकेट, बीस रन, जीरो विकेट। तो डेविड विजे का मैंने अभी आपको बोला ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। शाहीन अफशाह अफरीदी रिसेंट के दो मैचेस जो इन्होंने खेला इस्लामाबाद यूनाइटेड के खिलाफ, उसमें रहे ये विकेट, लेकिन उससे पहले दो दो विकेट इन्होंने निकाला हुआ है इस्लामाबाद के खिलाफ। वहीं रऊफ की अगर मैं बात करूं, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, मतलब हर मैच में इस्लामाबाद के खिलाफ इसने दो दो विकेट निकाले हुए हैं। जमन खान की मैं बात करूं, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, तो कहीं ना कहीं इस्लामाबाद के खिलाफ ये भी एक प्लेयर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है। तो मैंने कहा था ना जमन खान भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक। अब ज़रा बात कर लेते हैं इन प्लेयर के, क्या बोलते हैं, इस्लामाबाद यूनाइटेड के प्लेयरों की। तो इनकी भी मोस्ट प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन देखो यही रहने वाली है, दो से चार चेंजें तुम्हें देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि पिछले वाली सीरीज़ से अलग टीम यहाँ पे उतारने उतारे हैं टीम वाले, ठीक है। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की अगर मैं बात करूँ, एलेक्स हेल्स, कॉलिन मुनरो शायद नज़र है, मुझे थोड़ा सा इस पर डाउट है इस मैच में कॉलिन मुनरो पे, ठीक है। एलेक्स हेल्स तो तुम्हें नज़र आने वाला है, ठीक है। कॉलिन मुनरो का थोड़ा सा डाउट बना हुआ है। Haider Ali, Azam Khan wicket keeping section से, आगा सलमान, शादाब खान कैप्टन रहने वाले हैं, इमाद वसीम, फ़हीम अशरफ, नसीम शाह, टाइम टैमल मिल्स, उबैद मकाऊ, रुमान रईस, ठीक है।
यहाँ पे देखो एक चीज़ मैं तुम्हें बता दूं, इस टीम से ज़मन खान, हारिस राउफ अगर खेला तो, और शाहीन शाह अफरीदी, ये तीन बॉलर इंपॉर्टेंट हैं। ये पावर प्ले और डेथ में ये तीन बॉलर ही बॉलिंग कराने वाले हैं, बाकी के मिडिल ओवर में बॉलिंग कराएंगे। इनके प्लेइंग इलेवन से अगर मैं बात करूं तो अगर टाइमल मिल्स खेला तो ये डेथ में आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकता है नसीम शाह के साथ। नसीम शाह और टाइमल मिल्स ये आपको पावर प्ले और डेथ में बॉलिंग करते दिखेंगे, ठीक है। बाकी फ़हीम अशरफ, इमाद वसीम ये लोग आपको दिखेंगे मिडिल के ओवर में बॉलिंग करते हुए। अब इनके प्लेयरों के स्टैट्स अगर देखें, रिसेंट फॉर्म की अगर बात की जाए तो कॉलिन मुनरो के रिसेंट मैचों में सत्ताईस, छः, सात, इक्यावन, सोलह रन है। एलेक्स हेल्स की बात की जाए, पिछले मैच काफ़ी अच्छा हाफ सेंचुरी ये करके आ रहा है, उससे पहले इक्कीस, उससे पहले छाछठ, उससे पहले छः, उससे पहले चौवालीस। वहीं हैदर अली की बात की जाए छः, ज़ीरो, बीस, इक्कीस। आगा सलमान की मैं बात करूँ नौ रन, दो रन, चौवन, दो विकेट, बयालीस, एक विकेट। आजम खान उन्नीस, पचास, ज़ीरो, बीस, पैंतीस। इमाद वसीम की बात की जाए एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो wicket. Shadab Khan दस रन, ज़ीरो विकेट, ग्यारह run, zero wicket, zero wicket, zero wicket. तो मैंने बोला ना कि शादाब खान देखो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बट रिसेंट फॉर्म इसका अच्छा नहीं है क्योंकि इसका रिसेंट जो फॉर्म है वो थोड़ा ख़राब चल रहा है, ठीक है। विकेटलेस गए हैं पिछले चार मैचों में, पाँचवें मैच में इनको मिला हुआ है एक विकेट, लेकिन चार के चार मैच में ये विकेटलेस रहा है। लेकिन इस मैच में थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट ये हो सकता है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों कराने वाला है, तो शादाब खान कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है। फ़हीम अशरफ की बात की जाए तेरह रन, दो विकेट, बत्तीस रन, तीन विकेट, जीरो विकेट, पंद्रह रन, तीन विकेट। तो फ़हीम अशरफ को मैं बताऊं तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना। वहीं नसीम शाह की अगर बात की जाए जीरो विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, एक wicket. Rumman Raees zero wicket, zero wicket, zero wicket, दो wicket. Tymal Mills zero wicket, zero wicket, एक विकेट। तो देखो टाइमल मिल्स और नसीम शाह मैंने आपको बता दिया पावर प्ले में आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और डेथ में भी यही दो बॉलर आपको दिखने वाले हैं इस टीम से, इस्लामाबाद की टीम से। वहीं बात की जाए गद्दाफ़ी स्टेडियम में इस्लामाबाद टीम के किस तरह से प्लेयर परफॉर्मेंस देते हैं, तो कॉलिन मुनरो पाँच मैचों में एक सौ इकसठ रन, ठीक है। एलेक्स हेल्स के हैं छः मैचों में तीन सौ चौबीस, हैदर अली के हैं छः मैचों में एक सौ छः, एक सौ छः रन। तो कहीं ना कहीं एलेक्स हेल्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आगा सलमान खेले नहीं है। आज़म खान ग्यारह मैचों में दो सौ ग्यारह रन, कहीं ना कहीं आज़म खान भी एक तरह से इंपॉर्टेंट हो जाता है और स्मॉल लीग में आज़म खान सेफ चॉइस होने वाली है। तो आज़म खान को हम भी विकेट कीपिंग सेक्शन से ट्राई करने वाले हैं। अब हो सकता है कि लाइनअप कुछ और आए तो उसके अलावा फिर चेंज किया जा सकता है। इमाद वसीम आठ मैचों में आठ विकेट और एक सौ इक्यावन रन हैं इस वेन्यू पे, मतलब गद्दाफी स्टेडियम में। वहीं शादाब खान की बात की जाए आठ मैचों में तेरह विकेट, बैटिंग से भी इन्होंने एक सौ इकहत्तर रन की पारी खेली हुई है आठ मैचों में इस वेन्यू पे। वहीं फ़हीम अशरफ की बात मैं करूँ नौ मैचों में एक सौ चौंतीस रन, बारह विकेट लिया हुआ है। नसीम शाह सात मैचों में नौ विकेट, रुमान रईस छः मैचों में पाँच विकेट, टाइमल मिल्स एक मैच खेले हैं गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में, एक इनिंग्स में दो विकेट उन्होंने निकाला हुआ है। वहीं बात की जाए हेड टू हेड रिकॉर्ड की, मतलब लाहौर कलंदर वालों के सामने इनके प्लेयर कैसी परफॉर्मेंस देते हैं, ग्यारह, अट्ठारह, साठ, चार, ग्यारह। तो कॉलिन मुनरो का साठ रन का अगर एक स्कोर निकाल दो, कॉलिन मुनरो कहीं ना कहीं फेल होते हैं लाहौर कलंदर के सामने। एलेक्स हेल्स की बात की जाए अट्ठारह, अड़तीस, ग्यारह ग्यारह, अस्सी, तो एलेक्स हेल्स के बल्ले से ठीक ठाक सी परफॉर्मेंस आ रही है लाहौर कलंदर्स के अगेंस्ट। वहीं बात करें हैदर अली की आठ, अट्ठारह, पच्चीस, उनचास, ठीक है। आगा सलमान खेले नहीं। आजम खान की बात की जाए चार रन, चालीस, दस दस, तैंतीस। इमाद वसीम की बात की जाए, इमाद वसीम कहीं ना कहीं मैं ये कह सकता हूँ कि अच्छी परफॉर्मेंस देता है लाहौर कलंदर के खिलाफ। पैंतालीस, दो विकेट, पैंतीस, एक विकेट, आठ रन, एक विकेट, एक विकेट, तीस रन, एक विकेट। तो बैटिंग बॉलिंग दोनों से इमाद वसीम कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस दे रहा है। वहीं शादाब खान की बात की जाए, शादाब खान बारह रन, जीरो विकेट, दो विकेट, चौदह रन, एक विकेट, बावन रन, चार विकेट, दो विकेट। लाहौर कलंदर के खिलाफ शादाब खान भी अच्छी परफॉर्मेंस देता है। फ़हीम अशरफ पिछले दोनों मैचों में विकेटलेस रहे हैं लाहौर कलंदर के खिलाफ, और उससे पहले तीन विकेट, उससे पहले विकेटलेस। नसीम शाह एक wicket, zero wicket, zero wicket, zero wicket. वहीं बात करें रुमान रईस की, तो इनका भी कुछ खास ऐसी परफॉर्मेंस नहीं दी है। तीन विकेट अगर निकाल दो तो एक एक विकेट इनको मिले हुए हैं। वहीं टाइमल मिल्स की बात की जाए, लाहौर लाहौर कलंदर के खिलाफ ये अच्छी परफॉर्मेंस देता है, तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट, ठीक है। तो टाइमल मिल्स को रखना इंपॉर्टेंट है। वहीं बात करें ओवरऑल अगर रिकॉर्ड तुम चेक करोगे इनके, ठीक है, तो कॉलिन मुनरो आठ मैच में दो सौ आठ रन ओवरऑल रिकॉर्ड मैं तुम्हें बता रहा हूँ, मतलब आठ मैचेस उन्होंने खेले हैं लाहौर लाहौर कलंदर के खिलाफ और 208 रन किया हुआ है। वहीं एलेक्स हेल्स ने पाँच मैच में एक सौ अंठावन रन किया है लाहौर कलंदर के खिलाफ। हैदर अली के हैं नौ मैचों में दो सौ छः रन, आजम खान आठ मैचों में एक सौ बाईस, इमाद वसीम के हैं पंद्रह मैचों में एक बारह विकेट और दो सौ बारह रन। तो इमाद वसीम इंपॉर्टेंट है, इसको ड्रॉप नहीं कर सकते। शादाब खान की बात की जाए चौदह मैचों में है बीस विकेट प्लस दो सौ बत्तीस रन लाहौर कलंदर वालों के खिलाफ। वहीं फ़हीम फ़हीम अशरफ की अगर मैं बताऊँ दस मैचों में अट्ठारह विकेट। फ़हीम अशरफ कहीं ना कहीं जेल की एक अच्छी पिक बन रहा है, ठीक है, तो फ़हीम अशरफ को याद रखना, इस पर लोगों का ध्यान नहीं जाएगा। नसीम शाह की बात करें पाँच मैचों में एक विकेट ही है लाहौर कलंदर के खिलाफ। वहीं रुमान रईस के आठ मैचों में ग्यारह विकेट और टाइमल मिल्स के हैं तीन मैचों में छः विकेट लाहौर कलंदर्स वालों के खिलाफ। तो कुछ प्लेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे शादाब खान, इमाद वसीम, ये दो प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लाहौर कलंदर वालों के खिलाफ, इनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। वहीं अगर टाइमल मिल्स की बात की जाए और रुमान रईस की बात की जाए तो कहीं ना कहीं इनके भी लाहौर के अंदर के खिलाफ रिकॉर्ड अच्छे हैं। तो रुमान रईस अगर खेला तो इसको भी तुम ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो और फ़हीम अशरफ को भी ट्राई किया जा सकता है। वहीं हैदर अली अगर खेलते हैं बैटिंग से तो इनको ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना। तो ये हो गए इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड। सारी चीज़ें मैंने तुम्हें बता दी है। सी वी सी अभी हम चलते हैं अपने ड्रीम इलेवन टीम पे, देखते हैं हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन क्या रहेंगे और क्या रहेगी हमारी टीम, वो मैं आपको वहीं पे बता दूंगा जब ड्रीम इलेवन टीम पे जाऊंगा तो। लेकिन उससे पहले जो भी भाई चैनल पे नया है चैनल को कर लें सब्सक्राइब और वीडियो को कर देना लाइक तगड़ी कमाई करने के लिए, ठीक है। और जो भी भाई अब तक Telegram से नहीं जुड़े हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, जाकर ज्वाइन कर लेना डिस्क्रिप्शन से Telegram चैनल FANTASY CAPTAIN. अभी चलते हैं अपनी ड्रीम इलेवन टीम पे, देखते हैं आज की हमारी टीम क्या रहने वाली है। विकेट कीपिंग सेक्शन से ए खान, आज़म खान को मैंने बोला था कि इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि सेफ़ पिक है, और इसके अलावा राजा पक्षा भी एक इंपॉर्टेंट पिक है, देखते हैं अभी आज़म खान के साथ जाते हैं। बैटिंग से अगर मैं बात करूँ, एलेक्स हेल्स, फ़खर ज़मान, ये इन प्लेयरों को रखना है। ए शफीक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक। और ऑलराउंडर सेक्शन से एस खान, इमाद वसीम, एस रज़ा, ये तीन प्लेयर इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। बॉलिंग से अगर मैं तुम्हें बताऊं तो यार बॉलिंग पे देखो एक मसला फंस जाएगा, वो ये है अभी देखना, शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह, हारिस रऊफ़, ठीक है। अब टीम मिल्स और जेड खान में से कोई एक मसला फंसेगा बॉलिंग का, वो मुझे एडजस्ट करना पड़ेगा बैटिंग से। तो हो सकता है मैं फ़िलहाल तो मैं जाऊँगा टीम मिल्स के साथ या ज़मन खान के साथ जाया जा सकता है, बिल्कुल ठीक है। तो ये हमारी टीम हो सकती है, इसमें एक दो चेंज मैं कर कर सकता हूँ टॉस के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब देखते हैं कौन बैटिंग करने आ रहा है, कौन बॉलिंग कराने आ रहा है, तो हो सकता है उस हिसाब से मैं हो सकता है आप चेंज करूँ एक से दो प्लेयर, क्योंकि टीम तो यही रहेगी, बहुत बेस्ट टीम मुझे लग रही है और कुछ छूटा नहीं है, बस एक बॉलर टाइमल मिल्स छूट रहा है, उसको किसकी जगह एडजस्ट करना है वो अभी हम देखते हैं जब टॉस आ जाए, जब टॉस हो जाएगा, लाइनअप आ जाएगी तो, जो कि मैं आपको अपने Telegram पे बता दूंगा, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर बात की जाए तो यार देखो फ़खर ज़मान बहुत अच्छी चॉइस है और सेफ़ चॉइस होगा, ठीक है। बैटिंग से ये अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है इस वेन्यू पे, लाहौर कलंदर का ये प्लेयर है और कहीं ना कहीं होम ग्राउंड इनका है तो एक एडवांटेज हो जाता है फ़खर ज़मान के पास, ठीक है। वहीं अगर कुछ अलग तुम्हें ट्राई करना है तो सिकंदर रज़ा भी बहुत अच्छी आज की चॉइस होने वाली है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कराने आ रहा है। वीसी देखो अगर तुम्हें बनाना है वीसी, इमाद वसीम बहुत अच्छी चॉइस है वीसी की, इमाद वसीम के साथ जा सकते हो, और शादाब खान भी वीसी की बहुत अच्छी चॉइस है, इमाद वसीम के साथ फ़िलहाल मैं जाऊँगा, ठीक है। ये रहने वाले हमारे सी वी सी। और इसके अलावा अगर तुम कुछ और ट्राई करना चाहते हो तो शाहीन शाह अफरीदी बहुत अच्छी चॉइस होने वाली है सी, और वी सी तुम कर सकते हो, हम्म, एक ये बहुत अच्छी चॉइस होती है, बिल्कुल डिफरेंशियल चॉइस हो जाएगी अगर शाहीन शाह अफरीदी के साथ जा रहे हो। लेकिन फ़िलहाल एस रज़ा और वी सी मैं करूँगा वसीम को, इमाद वसीम को। ये रहेगी हमारी आज की टीम। इसमें जो भी एक दो चेंजेस मैं कर सकता हूँ टॉस और लाइनअप के अकॉर्डिंग मैं बिल्कुल चेंज करूँगा, वो मैं आपको अपने Telegram पे बता दूंगा। Telegram डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, जाकर ज्वाइन कर लेना, ठीक है भाइयों। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो ये पसंद आई होगी, ठीक है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो कर देना लाइक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।